सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप instagram यूज़ करते हैं और आपका जो instagram अकाउंट है facebook से कनेक्टेड है और आप चाहते हैं जो आपका instagram अकाउंट facebook से कनेक्टेड है उसको डिस्कनेक्ट करना, तो आपको क्या करना होगा आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। आप इजीली अपने instagram अकाउंट को facebook से अनलिंक कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना instagram अकाउंट ओपन किया हुआ है और ये मेरे facebook से कनेक्टेड है। यहाँ पर डिटेल में बताऊंगा आपको, तो इस वीडियो में गाइज एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और यहाँ पर आपको पूरा बताऊंगा गाइज। सबसे पहले आपको अपने instagram को ओपन कर लेना है। ऊपर आप थ्री डॉट देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है और सेटिंग पर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं सेटिंग है, सेटिंग पर आ जाना है। उसके बाद ये सेटिंग है, उसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट देखने को मिलेगा, अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अकाउंट पर क्लिक करने के बाद ये बहुत सारी सेटिंग है, आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा शेयरिंग टू अदर ऐप्स, इस पर आपको क्लिक करना होगा शेयरिंग टू अदर ऐप्स पर। उसके बाद नीचे ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं facebook और अमित पांचाल मेरा facebook अकाउंट का नाम है। वैसे जितने भी अकाउंट्स होंगे आपके जो भी प्लेटफॉर्म के यहाँ पर कनेक्टेड होंगे आपको दिखा देगा। फ़िलहाल मेरा facebook है कनेक्टेड तो मुझे इस पर ही क्लिक करना होगा गाइज़। आपका ट्विटर भी है, टम्बलर भी है और भी अदर एप्लीकेशंस होंगी जो भी कनेक्टेड होंगी आपको दिखाएगा। आपको facebook पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरह से आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, अगर आप चाहते हैं आपका facebook पे जो भी आप instagram पे शेयर करें वो आपके facebook पर भी शेयर हो जाए, आप यहाँ पर इसको ऑन कर सकते हैं your instagram story को, बट यहाँ पर इसको बंद रखा हुआ है मैंने, या मैं नहीं चाहता। उसके बाद आपको नीचे देखने को मिल रहा है अकाउंट सेंटर, आप मेटा देख सकते हैं, मेटा अकाउंट सेंटर पर आपको क्लिक कर देना है नेक्स्ट पेज पर जाने के लिए। अब उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आ चुका है अकाउंट्स एंड प्रोफाइल, यहाँ पर मेरी facebook प्रोफाइल है, इस पर क्लिक करिए। Then उसके बाद यहाँ पर अमित पांचाल मेरी facebook प्रोफाइल है और instagram की भी दिखा रहा है। facebook वाली को आप जो है क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है रिमूव फ्रॉम अकाउंट सेंटर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं कंटिन्यू, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। Then उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं रिमूव अमित पांचाल यहाँ पर आ चुका है, इस पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रिमूव हो चुका है मेरा facebook अकाउंट, मेरे instagram से अनलिंक हो चुका है। मैं बैक जाकर आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर चलते हैं बैक मेरे प्रोफाइल पर, instagram प्रोफाइल पर आ चुका हूँ। सेटिंग पर आ जाना है, अकाउंट्स पर आ जाना है, शेयरिंग टू अदर ऐप्स पर आना है। facebook देख सकते हैं यहाँ पर अनलिंक है, लिंक करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करके मैं जो है लिंक कर सकता हूँ गाइस। बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था कैसे आप जो है अनलिंक कर सकते हैं और यहीं से आप जो है लिंक भी कर सकते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, love you all.